इस वीडियो में आपको बता रही हूँ ब्लाउज़ की Back Neck Design कैसे बना। देखिए ब्लाउज़ मैंने कट कर लिया है और ये चूड़ी की सहायता से मैं बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। आप कोई भी मेटल की चूड़ी ले सकते हैं, कांच की नहीं लेनी है आपको। और अभी डिज़ाइन के बारे में बताती हूँ। तो देखिए ये ब्लाउज है और ये इसका अस्तर है। तो ड्राफ्ट पहले हम अस्तर पे कर लेंगे। देखिए ब्लाउज की लंबाई मैंने पंद्रह इंच ले ली है और इसकी ये थर्टी सिक्स साइज़ का इलेवन पार्ट इलेवन इंच लिया है मैंने और फोर्थ भाग नाइन इंच आएगा, दो इंच का इसमें मार्जिन। और देखिए जो इसके मुड्डे लिए हैं फाइव इंच लिए हैं, शोल्डर मैंने सिक्स इंच लिया है। अभी नेक ड्रॉ करते हैं। देखिए शोल्डर से थ्री इंच ले लेंगे और जो डीप में ले रही हूँ आप उससे कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने इसको बारह इंच लिया है, इस तरीके से यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे। तो देखिए ये बॉक्स बना दिया है। अभी शेप देते हैं, यहाँ से इस तरीके से करते हुए जाएंगे और यहाँ से हम यहाँ इस तरीके से पांच शेप दे देंगे यहाँ पर। और यहाँ पर नीचे भी हम यहाँ पर एक इंच रख रहे हैं। एक इंच के बाद नीचे से भी इसकी इस तरीके से शेप दे देंगे। तो यहाँ से इस तरीके से कट कर देंगे और सेम इस नेक को भी। तो देखिए इस तरीके का ये ड्राफ्ट हमारा तैयार हो गया। अभी सिलने का तरीका बता देखिए ब्लाउज को मैंने नीचे सीधा रख दिया है, ऊपर से मैंने अस्तर रख दिया है। अब यहाँ से लेके हम पूरा इसको यहाँ तक स्टिच कर देंगे, नेक को कट करके ये पार्ट को भी कट कर देंगे, फिर इसको पलट के फिनिशिंग देंगे। तो मैंने सेंटर से यहाँ पर कट कर लूँगी क्योंकि दोनों पीस अलग अलग होंगे और उसके बाद फिर हम इसमें डिज़ाइन देंगे। देखिए जैसे मैंने बताया था मैंने इसको स्टिच कर लिया है पूरा कमर में भी और दोनों पार्टों को अलग कर दिया है और अभी इसको पलट के इसकी फिनिशिंग दे देते हैं। तो देखिए दोनों पीस मैंने तैयार कर लिए हैं। अभी हम इसमें लेस लगाते हैं। कि मैंने ये गोल्डन लेस ली है, तो लेस को हम पूरे नेक से लेके कमर तक स्टिच कर देंगे। तो देखिए मैंने ये दोनों साइड के पीस तैयार कर लिए हैं और जो मैंने ये चूड़ी ली थी अब इसको हम इसमें अटैच करते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम चूड़ी को यहाँ पे निकाल देंगे, इस तरीके से खोलते हुए। तो आप चाहें तो मशीन से सिलाई डाल सकते हैं, लेकिन मशीन का सिलाई दिखेगा, इसीलिए मैं हाथ से इसको स्टिच कर दूँगी। हाथ से एकदम अच्छे से टाइट कर देंगे तो निकलने का कोई चांस नहीं रहेगा। तो आप फोर फोल्डिंग का धागा भी, लेकिन इस तरीके से करें जो हमारी ये सिलाई है ये दिखनी नहीं चाहिए बाहर की तरफ, सिलाई दिखेगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से इसको हम यहाँ पे स्टिच कर देते हैं। यहाँ पे मैंने स्टिच कर दिया है, तो देख रहे हैं तो यहाँ पे सिलाई नहीं दिख रही है, काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। क्योंकि अगर मशीन से डालेंगे तो वो stitching दिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अभी सेम हम इस पार्ट को भी यहाँ पर स्टिच कर देंगे।
उल्टी तरफ। आप बैंगल इस तरीके का लें जो आपकी पीठ पे चुभे नहीं। जैसे कि ये है तो डिजाइन, लेकिन ये चुभने वाला नहीं है। जब हमारी कमर पे आएगा तो ये चुभेगा नहीं। आप इस तरीके का बैंगल्स देख लें, अगर चुभने वाला होगा तो फिर बहुत दिक्कत करेगा। और कांच का भी न लें, ये मेटल का लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसको भी मैं इसी तरीके से यहाँ पे स्टिच कर देती हूँ। तो देखिए मैंने इसको टाइट कर दिया है दोनों साइड में, और आप ऊपर चाहें तो डोरी भी लगा सकते हैं तो और भी अच्छा लुक आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि बैंगल की सहायता से कितना सुंदर हमारा ये नेक बनकर तैयार हो गया है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर सा नेक डिजाइन बना सकते हैं ब्लाउज।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.